दिवंगत आरक्षक अतुल भट्ट के आकस्मिक निधन पर durg पुलिस अधीक्षक ने अपनी संवेदना जताते हुए durg पुलिस द्वारा सात वर्षीय मासूम अंजनी को बाल आरक्षक के पद पर नौकरी का नियुक्ति पत्र प्रदान किया।
durg वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक राम गोपाल गर्ग ने दिवंगत आरक्षक अतुल भट्ट के आकस्मिक निधन पर अपनी आत्मीयता दिखाते हुए दिवंगत आरक्षक की सात वर्षीय मासूम अंजनी भट्ट को बाल आरक्षक की नौकरी प्रदान की। साथ ही वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक राम गोपाल गर्ग ने आत्मीयता के साथ चर्चा कर नियुक्ति का आदेश बच्ची के हाथ में सौंपा। बता दें कि वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक durg रामगोपाल गर्ग के द्वारा सात साल की मासूम बच्ची अंजनी भट्ट को बाल आरक्षक के पद पर नौकरी नियुक्ति आदेश प्रदान किया गया है। इस मौके पर वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने अबोध बालिका अंजनी से आत्मीयता के साथ बातचीत की। आपको बताना चाहेंगे, बाल आरक्षक के रूप में भर्ती की गई बच्ची के पिता की असामयिक निधन के बाद उसे अनुकंपा नियुक्ति दी गई है। अपनी मां के साथ पुलिस अधीक्षक कार्यालय पहुँची बच्ची को वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने बच्ची के सिर पर हाथ फेरा, उसे बताया कि अब आप भी पुलिस बन गए हो। उन्होंने आत्मीय व्यवहार व अनुकंपा नियुक्ति की प्रक्रिया पूर्ण कराने के लिए स्वजन ने भी आभार जताया। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने दिवंगत आरक्षक अतुल भट्ट के आकस्मिक निधन पर परिवार के सदस्यों से मिलकर सांत्वना दी और कहा कि परिवार को किसी प्रकार की आवश्यकता में durg पुलिस द्वारा सहयोग प्रदान करने हेतु आश्वस्त किया गया। इस दौरान अनुकंपा नियुक्ति आदेश जारी होते ही परिवार द्वारा खुशी जाहिर की गई। साथ ही durg पुलिस द्वारा संपूर्ण कार्रवाई जल्द कर नियुक्ति पत्र प्रदान करने पर आभार भी प्रकट किया गया।
आज हमने कुमारी अंजनी भट्ट, पिता स्वर्गीय श्री अतुल भट्ट, आरक्षक क्रमांक सोलह चौबीस, जिला durg को अनुकंपा नियुक्ति प्रदान की है। इनकी आयु सात वर्ष की है। इनके पिता पुलिस विभाग में कार्यरत थे और आकस्मिक मौत होने के कारण विभागीय नियमों के अंतर्गत इनको बाल आरक्षक के पद पर अनुकंपा नियुक्ति दी गई है। इसके, इस नियम के मुताबिक ये अठारह वर्ष की आयु तक अपनी पढ़ाई कर सकेंगे और अठारह वर्ष के बाद ये मूल आरक्षक के पद पर नियुक्त हो सकेंगे। तो मैं इनको उनके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएँ देता हूँ।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.